अखिल वारतिये संस्कृत ज्ञान परिच्छा मध्यमा हमारे राष्ट नाइक हमारे राष्ट नाइक पर आधारित कुछ प्रेरक कथन जंगलों में भूके प्यासे रेकर कष्ट मैं जीबन विताया परंत अकवर की अधिनता सुईकार नहीं की महराणा प्रताप बीजापुर के दर्बार में जिसने सिंग गर्जना की मैं बिधर्मी के सामने अपना मच तक नहीं जुकाऊंगा सिवाजी समर्थ गुर रामदास की प्रेडा से जिन्होंने हिंदू सामराज के स्थापना की चत्रपती सिवाजी महत्मा गांधी गोली से उड़ा दिया सरदार भगत से जीवन के अंतिम समय अंग्रेजों से लोहा लेते हुए अपने नाम आजाद को को सार्थक किया चंद से कर आजाद भारती जन्ता को आवान किया तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हें आजादी दूगा सुवार्ष चंद्रवोष भारत चीन युद्ध में देश की रच्छार्थ बल्दान होने वाले किनी दो सेनिकों सेनिक अधिकारियों के नाम ब्रिगेडियर होश्यार सिंग मेजर सैतान सिंग ऐसे कोछ हमर बल्दानी देश वक्तों की जीवन से सम्मंदित कथन या लिखे हैं उनके नाम बताईए ऐसे तीन वाई जिन्होंने देश की सुतंत्रदा के लिए अपना जीवन भल्दान कर दिया चाफिकरबंदू, दामोदर, बालकर्ष्ण और बासदेव ये इनको चाफिकरबंदू कहा जाता है दामोदर, बालकर्ष्ण और बासदेव अंग्रेजी सासनकाल में सवांतर प्रसासन विवस्ता इस्थापित करने वाले एक राष्टबादी धरम गुरु का क्या नाम था राम सिंकु का बेदो भाई जो स्री राम जनम भूम पर कार सेवा करते हुए दो नमंबर 1990 इसपी को बल्दान हो गए राम कोठारी, सरद कोठारी 1857 के सुतंत्ता संग्राम में पहला सईद कौन था मंगल पांडे 1857 का स्वातंत्र समर पुस्तक के लेखक कौन थे बीर सावरगर ऐसे मापुरुष कौन थे यहोंने देश और धर्मगी रच्चा के लिए अपने पिता एबं अपने पुत्रों को बल्दान के लिए प्रेड़ किया गुरगोबिन से भगत सिंग ने काकोरी कांड के लिए किस सहीज से प्रवावित होकर सहीद के नाम पर ही अपने छूटे भाई का नाम रख लिया राजेंद लाहिडी काकोरी कंड का वे कौन क्रांतिकारी था जो 19 दिसंबर 1927 को ठाकोर रोशन सिंग के साथ फांसी पर चड़ा दिया गया राम प्रसाद बिस्मिल ICS अपसर होना कोई बड़ी बात नहीं है बड़ी बात है इमानदारी और लगन के साथ अपने देश की सेवा करना सुवाश्चंद भोश ने यह बात पत्त्र में लेकर किसको भीजी अपने बड़े भाई सरत चंद्र भोश को उसकरांतकारी बीर का नाम जिसने अंग्रेजों से संगर्स करने के लिए एक सेना गड़ित की थी सरकार ने जिसे ग्रपतार करने के लिए 12,500 रुपए इनाम की घुशला की थी बी थे राश्व्यारी बोश राश्ट नायकों के प्रेरख परशन जिसकोन निज गौरपत था निज देश का अभिमान है वे नर नहीं नर पस्प निरा और मरतक समान है किसने का मैत्री सरण गुप्त ये कथन किन किन मापुर्शों के है सवा लाग से एक लड़ाओं गुर्गो विंद सिंग सुराज मेरा जन्म सिद्ध अतिकार है लोक मान बाल गंगा धर्थ लग्त नियाए दीश के पूचने पर किसने कहा मेरा नाम आजाद मेरे पिता का नाम सुतंत्र और मेरा निवास इस्थान जेल खाना है चंद्र सेकर आजाद सुच्छता में ही ईश्वर का वास है मात्मा गंदी मैं अपनी जहासी नहीं दूगी रानी लच्मी बाई अपना राज बुरा होने पर भी बिदेशी राज से सोग ना अच्छा है मेर्च द्यानंद सरस्थी सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवी का दिल में है राम परसाद बिश्मेल दो आजन्म कारावास का दंद सुनाए जाने पर किस महापुरुष ने यह बाग के कहा अंग्रिजो तुमारा राज पचास वर्स नहीं चलेगा पचास वर्स नहीं रहेगा बीर बिनाएक दामुदर सबर कर नेक्स्ट यद आइस प्रस्ता पाप नहीं है तो दुनिया में कुछ भी पाप नहीं है किसने का बाला साफ देवरास कर्म ग्यान और भक्त इन तीनों का जिस जगे एक क्योता है बही स्रेष्ट पुस्ता अर्थ है कर्म ग्यान और भक्त इन तीनों का जिस जगे एक होता है बही स्रेष्ट पुस्ता अर्थ है किसने का शिरी अर्विन शिक्षा का अर्थ है उस पूर्टा को प्रकट करना जो मनुष्यों में पहले से विद्धिवान है सुदेश और सुजात की उन्नत के मंगल मंदिर का सिंग द्वार है मात्र भाषा लक्षमिनात बेज बरुआ लक्षमिनात बेज बरुआ इस वीडियो में बस इतना ही दीगे यहां पर यह अंक विवाजन दिया हुआ है यह इसमें टोपिक है उसके आधार पर अंक विवाजन दिया हुआ है और इसमें जो है कुर्ष्चन ओमर सीट पर होगा चार बिकलब दी होंगे बिकलब छांट कर उत्तर पत्रक ओमर सीट में एक गोला कला करना है कुल पचास प्रस्ण होगे सो अंकों का पेपर होगा थेक थेंक यू हुआ है